तो चलिए बात कर लेते हैं निजीकरण का विरोध। जी हां, निजीकरण के विरोध में आज दूसरा दिन यानी मंगलवार को भी सरकारी बैंकों में हड़ताल रहेगी। सरकारी बैंकों को प्राइवेट क्षेत्र को सौंपने के सरकार के कदम के खिलाफ पब्लिक सेक्टर के बैंक दो दिन की राष्ट्रव्यापी हड़ताल पर है। पब्लिक सेक्टर के नौ बैंकों की union United Forum of Bank Unions ने इस हड़ताल का ऐलान कर दिया है। इस बार बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ऐलान किया था कि इस साल सरकार दो सरकारी बैंकों और एक इंश्योरेंस कंपनी का निजीकरण करेगी और वहीं सरकारी बैंकों की हड़ताल के पहले दिन बैंकिंग कामकाज प्रभावित हुआ। हड़ताल के चलते सार्वजनिक क्षेत्र में बैंकों में नकदी निकासी, जमा, बैंक समाशोधन और कारोबारी लेन देन प्रभावित रहा। बैंक यूनियन के मुताबिक हड़ताल से तीन राष्ट्रीय ग्रिड चेन्नई, मुंबई और दिल्ली में 16,500 करोड़ रुपए के 2.01 करोड़ चेकों का समाशोधन नहीं हो सका। तो आपको बता दें कि पिछले तीन
करने का कारण यही है कि कोई ज़रूरत नहीं है आज के डेट में पब्लिक सेक्टर बैंक्स को प्राइवेटाइज करने की, क्योंकि सरकार को सिर्फ बेचने के सिवा और कोई काम नहीं है।
कर्मचारियों ने नारेबाजी करते हुए हड़ताल की। आपको बता दें दो दिन तो बैंक बंद ही रहा था, साथ ही साथ जिस तरीके से सोमवार को भी बैंक बंद रहा और आज हड़ताल का ये दूसरा दिन है, जिसको लेकर कल जो तस्वीरें हमने देखी थी काफी भयावह थी, क्योंकि काफी ज्यादा लोगों को दिक्कतें हुई थी, बैंक पूरी तरीके से बंद रही थी और आज फिर से निजीकरण का विरोध किया जा रहा है। बैंकों की हड़ताल का आज दूसरा दिन है, जहां पर सभी कर्मचारी हड़ताल पर बैठे हुए हैं। 10 लाख बैंक कर्मचारी और अधिकारी इस हड़ताल में शामिल हुए हैं। पहले दिन बैंकिंग कामकाज काफी ज्यादा प्रभावित रहा और हड़ताल से 2.01 करोड़ का चेक समाशोधन नहीं हो सका।